सदैव उनका कल्याण करती है, वह चूकती नहीं है, कल्याण करती है। माँ भद्रकाली है, हाथ में कपाल, गले में मुंडों की माला धारण करने वाली ऐसी माता जो भक्तों की दुर्गति का नाश करती है, ऐसी माँ परम्बा दुर्गा है। इसका नाम स्वाहा और स्वधा दो नाम और अद्भुत है। इसके माध्यम से देवताओं के मुख में आहुति जाती है, इसलिए इसको स्वाहा कहते हैं। इसके माध्यम से पितरों के पेट में ग्रास जाता है, इसलिए इसको स्वधा कहते हैं। हव्य और कव्य, हव्य माने आहुति, कव्य माने श्राद्ध। बहुत ध्यान से सुनिए, माँ भगवती जगदम्बा का आप आह्वान करते हैं, इसकी पूजा करते हैं, तो माँ दुर्गा के माध्यम से हमारी आहुति देवताओं के मुख में और हमारा श्राद्ध हमारे पितरों के मुख में जाकर के पहुंचता है, इसलिए इसका नाम है स्वाहा स्वधा। स्वाहा का अर्थ है जिसके माध्यम से देवता तृप्त हो जाएं। स्वधा का मतलब है जिसके माध्यम से पुरखे पितर तृप्त हो जाएं, इसलिए इसका नाम है स्वाहा और स्वधा। दुर्गा क्षमा शिवा धात्री, धात्री जिसने हमें धारण कर रखा है, क्षमा गलती होने पर भी वो हमें माफ कर देती है। दुर्गा हमारे दुर्गुणों को या हमारी दुर्गति का नाश करती है। स्वाहा जो हमारे आहुति के द्वारा जो देवताओं को तृप्त करती है। स्वधा जो हमारे घर में श्राद्ध कर्म कराकर हमारे पितरों को प्रसन्न कर देती है। तो याद रखिएगा, अगला स्तोत्र का पाठ करते रहेंगे तो देवता भी प्रसन्न रहेंगे और पुरखे भी प्रसन्न रहेंगे। और जब पूर्वज प्रसन्न होते हैं तो परिवार की वंश वृद्धि नहीं रुकती, अकाल मृत्यु नहीं होती। देवता प्रसन्न होते हैं तो घर की तरक्की नहीं रुकती। इसलिए देवताओं को और पूर्वजों को प्रसन्न करना अति आवश्यक है, और उसके लिए मां भगवती जगदम्बा का एक बहुत बड़ा रूप है। और वैसे भी कहा गया है कलकाल में कलऊ चंडी विनायक, कलयुग में भगवान गणेश और मां भगवती जगदम्बा चामुंडा ये तो प्रत्यक्ष देवी देवता है। कलकाल में भगवान गणेश और मां परम्बा की जगदम्बा की की गई स्तुति प्रार्थना तत्क्षण ही फलदायी होती है। जय त्वाम देवी चामुंडे जय भूतातिहारिणी जय सर्वगते देवी कालरात्रि नमस्तुते। हे माता, हम आपको वंदन करते हैं, प्रणाम करते हैं, तुम ही संपूर्ण प्राणियों की पीड़ा को हरने वाली हो। भूतातिहारिणी संपूर्ण जीव की पीड़ा का हरण करने वाली है माँ तुम। हम आपको वंदन प्रणाम करते हैं। मधुकैटभ विद्रावी विधात्र वरदे नमः। रूपम देहि जयम देहि यशो देहि दशो जहि। मधु और कैटभ को मारने वाली और विधाता ब्रह्मा को वरदान देने वाली हे देवी, हम आपको बार बार वंदन करते हैं, आपके जय जय कार्य लगाते हैं। महिषासुर निर्णासी भक्तानाम सुखदे नमः।